फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Pleated lehenga और इसे हम 30 वेस्ट का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है मैंने 3.5 मीटर, satan Fabric लिया है मैंने यहाँ पे 4 मीटर और नेट मैंने लिया है 6 मीटर।
तो देखिए लहंगे की जो टोटल लेंथ रखनी है वो रखनी है हमें 35.5 इंच और 1 इंच का हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। तो 1 इंच माइनस करेंगे तो 34.5 इंच होगा और इसमें हम हाफ इंच प्लस करेंगे stitching के लिए।
तो जो 6 मीटर Fabric लिया है मैंने वो मैंने यहाँ पर पूरा ही ले लिया है और उसको इस तरीके से 8 बार फोल्ड कर लिया है और इस तरीके से हमें इसे कट करना है। तो कट हमने इसे कर लिया है और अब हम Lining Fabric कट करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे रख लिया, तो ये 4 फोल्ड हो गया है। और अब यहाँ पे हमें 9 9 इंच पर मार्किंग करनी है। ये देखिए 9 9 इंच पर हमने मार्किंग की, इसे डार्क कर लेना है। ये देखिए वेस्ट हमारी 30 आ गई। मैंने 30 इसलिए लिया है क्योंकि हमें इसे फिटिंग का बनाना है और ये बन, बनने के बाद बन जाता है, बड़ा हो जाता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर उतना ही लिया है। और देखिए अब जो हमारी लेंथ है वो लेनी है हमें यहाँ पे। तो इसकी जो लेंथ है वो मैं 35 इंच ले रही हूँ क्योंकि हम इसे फोल्ड करेंगे। तो मैं यहाँ पर जो मेन Fabric है हमारा नेट Fabric, उससे सिर्फ 1 इंच ही छोटा रखूँगी, 2 इंच छोटा नहीं रखूँगी, सिर्फ मैं 1 इंच छोटा रखूँगी। इसलिए मैंने यहाँ पे 35 इंच लिया। अगर आप 2 इंच छोटा रखना चाहते हैं तो आप 34 ले सकते हैं इसे। इस तरह से 35 इंच पर हमें मार्किंग कर ली है और इसे कट करना है। और देखिए जो इतना Fabric छोटा हुआ है उधर पे हमें जॉइंट लगाना होगा, इसे भी हमें कट करना है। तो देखिए यहाँ पर इसमें हमने जॉइंट लगा लिया है। यहाँ पर हम ओपन है तो इसलिए हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया। ये हमारा पैक है तो फोल्ड करने के लिए हमने इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया है, बाकी हमने इसके अकॉर्डिंग ही इसे कट कर लिया है। और इसी को रखते हुए हमारा जो satan Fabric है वो हम कट करेंगे। तो 4 लेयर देखिए मैंने यहाँ पर ले ली है, इसकी 4 बार फोल्ड कर लिया है इसे। और इस तरीके से रखते हुए हमें इसकी मार्किंग करनी है। तो हम इसकी मार्किंग भी 35 इंच पर ही करेंगे।
ये देखिए 35 इंच पर हमें मार्किंग करनी है। इसी तरीके से 35 35 इंच पर मार्किंग करते जाना है। तो देखिए 35 इंच पर हमने इसकी मार्किंग कर ली है और इसे अब हमें कट करना है। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया। तो cutting हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। अब देखिए यहाँ पर हमने जो Lining Fabric है उसको सेंटर से स्टिच कर लिया। उसके ऊपर ऊपर से एक स्टिच करेंगे। जो जहाँ पर हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था हमने उसे स्टिच किया है अभी। और अब देखिए इसके सेंटर पर हमें इसे रखते हुए स्टिच करना है। तो यहाँ से अब साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें स्टिच करना है। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया। एक स्टिच हमें इसके ऊपर से करना है, जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेना है और इसके ऊपर से एक स्टिच करना है। तो इसके हमने स्टिच कर ली है। अब देखिए जो ये यहाँ से हमें नीचे की साइड से जो इसका बॉटम है, जो इसका घेर है, वो हमें यहाँ पर फोल्ड करना है। तो पहले हम इसे एक बार फोल्ड करेंगे पूरे ही घेर को। देखिए इसको अभी हम एक बार घेर को फोल्ड कर रहे हैं, फिर हमें एक बार और घेर को फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। अगर आप चाहें तो इसे एक बार में ही डबल बार आप इसे फोल्ड करते हुए स्टिच कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने 19 इंच पर मार्किंग की है कैन कैन लगाने के लिए।
तो कैन कैन को मैंने बीच में से कट करके और उसको 19 इंच का कर लिया है। और भी यहाँ पर हमें प्लेट्स डालनी है। तो जो हमारा Lining Fabric है उसके सर्कल में मैंने 19 19 इंच पर मार्किंग की है और इस तरीके से प्लेट्स डालेंगे हम इसमें। Can can लगाने से जो हमारे लहंगे में काफ़ी घेरा आ जाता है और अच्छा भी दिखता है। तो मैं यहाँ पर थोड़ी बड़े साइज़ की प्लेट डाल रही हूँ, अगर आप चाहें तो थोड़ी छोटे साइज़ की प्लेट भी डाल सकते हैं। इस तरह से पूरे ही सर्कल में हमें ये प्लेट्स डाल लेनी है और इसको कंप्लीट करना है। तो देखिए प्लेट्स हमने डाल ली। अब जो हमारा नेट Fabric है उस पर हमने फाइव नंबर से स्टिच करना है। इस तरीके से पूरे ही जो हमने सिक्स मीटर का Fabric है ऊपर के साइड पूरे ही यहाँ पर हमें stitching कर ली है। और अब देखिए जो इसके दो धागे हैं, एक धागे को हमें खींचना है। जो satan Fabric है उसे भी हमें नीचे के साइड से दो बार फोल्ड करते हुए स्टिच कर लिया है। और देखिए इसके जो दो धागे हैं उनमें से हमें एक को खींचना है। ये देखिए इस तरह से खींचेंगे तो इसमें अपने आप गैदरिंग्स आ जाएंगी। और फिर आप इसे जो हमारी वेस्ट है उसके साइज़ का करते हुए आप इसमें बराबर से गैदरिंग्स कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से धागा ये टूटना नहीं चाहिए, आराम से आपको यहाँ पे करना है। तो देखिए इसे हमने वेस्ट के अकॉर्डिंग कर लिया है। आप चाहें तो ऊपर से एक स्टिच भी कर सकते हैं। तो देखिए गैदरिंग्स हमने डाल ली, Lining Fabric, satan Fabric और नेट Fabric, इन सबको हमें वेस्ट जो है वहाँ से हमें इसे स्टिच करना है और जहाँ से हम फिटिंग लगाते हैं वहाँ से भी हमें स्टिच करना है। स्टिच कर लिया हमने और अब यहाँ पे हम चेन लगाएंगे। तो मैंने एट इंच पर यहाँ पे मार्किंग की है और वन इंच साइड से हमने यहाँ पे फिटिंग लगाई है। चेन लगानी है। ये देखिए इस तरीके से इसको स्टिच कर लेना है। ये देखिए हम यहाँ पे चेन लगा रहे हैं।
तो एक साइड की चैन हमने यहाँ पर स्टिच कर ली है और अब दूसरे साइड भी इसी तरीके से स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से हमारी चैन आ गई है और दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो देखिए चैन को लगा लिया। अभी हमारा बेल्ट है, बेल्ट की विड्थ मैंने फोर इंच ली है और बेल्ट की लेंथ मैंने ली है यहाँ पे थर्टी टू इंच, हमने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है इसमें। और देखिए एक साइड से हम इसे फोल्ड करेंगे तो मैंने यहाँ पे Lining Fabric, satan Fabric और नेट Fabric तीनों को साथ में स्टिच कर लिया है। और एक साइड से हम इसे फोल्ड करेंगे और जिसकी विड्थ है वो मैंने फोर इंच ली है। अगर आप टू इंच का बेल्ट लगाना चाहते हैं तो आप इसे फाइव इंच लीजिएगा, क्योंकि वन इंच हमारा stitching में जाएगा फोल्डिंग के लिए। तो देखिए एक साइड से हमने इसे स्टिच कर लिया है, एक साइड से हम इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए फोल्ड कर लिया हमने इसे और अब इसे हमें स्टिच करना है तो इसे हम रॉन्ग साइड पर रखते हुए स्टिच करेंगे और पूरी जो वेस्ट है उस पर हमें यहाँ पे स्टिच कर लेना है। तो देखिए इसे हमने स्टिच कर लिया। अब एक स्टिच हम इस तरह से फोल्ड करते हुए करेंगे, ये देखिए इस तरीके से। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे फोल्ड करते हुए स्टिच कर लिया है, ये देखिए।
तो फ्रेंड्स, Pleated lehenga बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.